करेंट कैसे हैं आप सब वेलकम टू त्रिप्ट प्रेम रेसेपी आज मैं आपको बताने जा रही हूं पीजा जो की हम सूजी आटा गेहूं का आटा सूजी और इन सब चीजों से बनाएंगे तो हम आज कॉन और पनीर का पीजा बनाएंगे जिसमें पनीर मैंने पहले से ही सेखने के लिए रख दिया आटा है अब टीरे अपना अच्छे से इस तरीके से तो दीरे दीरे वह अच्छे से हो जाएगा उसके बार हमने ये कौन को थोड़ा सा हमने माइक्रोवेव कर लिया इसको थोड़ा सा फ्राइवी करेंगे यह हमारे पास ग्रेटेट चीज है और यह जो चीज शलाइज आत और यह एरिगेनो और साथ में ब्लैक पेपर और साथ में पैपरी का अगर आपको चाहिए मिर्चीवर तो ताले नहीं तो नहीं और साथ में थोड़ा सा हमारे को चाहिए बेकिंग पॉडर सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे अपना सूजी ले लेंगे शुची मैंने एक कपली है और आठा मैंने आधा कपली आए इसको हम डालेंगे और अच्छे से निला लेंगे इसमें डालेंगे साल्ट इसमें हम डालेंगे साल्ट और इसको हम बटर मिल्क से बटर मिल्क से हम धीरे धीरे इसको पुरा करेंगे परनी से एक परनी से बखलए हम ऑालेंगे एक जबटर मिल्क से और आभक से पुरा करेंगे कि आपको डालना है ज्यादा नहीं डालना है क्योंकि वैं यूज दीज तिंग्स इसको और पेडिया अब अच्छे से हो गया है जिसां को चाहिए अब हम क्या करेंगे ऑईल लेंगे और अपने पैन में जित्ता बड़ा आपको पीजा बनाना है आपको चाहिए कि बड़ा बीजा बनाना है है यह तोग अपने अच्छे से ब्राउन कर लिए लाइट ब्राउन हम इसको साइट में रखेंगे अब अमने जो कॉंन किये थे उसको हम लोग ठोड़ा सा अधा तेल लगा हालका सा ज्यादा नहीं डालियेगा बिलकॉल हलका सा अ लवान टू ड्रॉप सास G Newman ऑली और लेके जादा कमीनि नहीं और यह जाल और इसमें हम धालें गे। है कि फैस टॉड़ा सा चटपटा बनाना है हमारे इसमें पूलार्डेंगे थूड़ा सा इसमें थोड़ा साम डालेंगे चात मसाला जो मिलाया हुआ है और थोड़ा सा हमेशन मिल्ची और थोड़ा सा उसमें जो है अपना हमची उर पाउडा दालेंगे ताकि यह सॉल्टी हो जाए और मसाले वाला हो जाए हमने इसको टैंगी कर लिया है यम्मी यम्मी सा हो गया है अब हम इसको निकाल देंगे अपनी यह टॉपिंग दो हम दो चीजों की टॉपिंग बना रहे हैं टैंगी कॉन और साथ में अपना पनीर ठीके अब हम देखते हैं कि हमारे इसके क्या है तो यह देखो थोड़ा सा तो फूल गया है और साथ में अपने को इसको बटर मिल्क की थोड़ी सी जरुवत पड़ेगी तो मैंने मेजरमेंट आप देखी एक कटोरी है यह हाफ कटोरी बन ग्लास बटर मिलक और अगर भी बटर मिलक बटर मिल्क टाल सकते हैं नहीं है तो चाहिं तो पानी डाल सकते बटर मिल्क टालेंगे तो उसमें ज्याद़ अच्छे से फेटी अच्छा है अच्छे से फूल गई हमारी दस इनट लैब अब देखिए इस तरीके से कंसिस्टेंट होनी चाहिए यह चीज़ आप देख लीज़े अब इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा बेसिंग बेकिंग सोडा हम लोग इसको यह वाला स्पून देखिए अपने वहां पर जैसे है तो हाप चुटकी चुटकी इसके साफ से दो चु मोटाद लीजेगा अपनी तरफ से नहीं है तो नीचे तवा रखिए क्योंकि इस लो में बनेगा उतना अच्छा रहता है हमने गरम किया पूरा चार उत्रा पच्छे से लगा लीजिए थोड़ा ज्यादा ही तेल हो गया थोड़ा लगाईएगा अब इसको पर रखिए इस तरीके से बैटर हो गया वो चीज ध्यान रखेगा इसको पुरा पैन जितना बड़ा आपका पैन है उसमें पहला दीजिए अब हम इसको स्लो पे ज्यादा तेजने करें नीचे से जल जाएगा सूजी है इसको पकने देते हैं तो पर देखाएगा ऑफ की पर से कीपाएगा और आंट है आप स्सचीज अब हम देखते हैं क्या है है आप देखिए में देखें को और हंब कर दो देखिए आपेमस आप हाई है और आप तहे में हमारा शुघे सब्सक्राइब करें ज्यादा प्राउन नहीं करेंगा चूंकि पीछे से भी सिखेगा इससे भी क्या यह हमारा पर्फेक्ट आया है यह कर लिया दमने अब इसके बार हम इसके ऊपर स्लो कर दीजेगा एक दम गया इसको पीजा सॉस एनिप सॉस जो भी आपके माँ अविलाब आप अपना सब करिए इसके बाद हम डालेंगे हम इसमें थोड़ा साथ चीज प्रेट कर लीजिए अगर आपके पैस हो है अच्छा होना चाहिए इस चीजी पीजा अच्छा लगता है यह में पीजा यो कें टेक यह नहीं है मजरा लेना आपके पास अवेलिबिल्टी जो है क्योंकि बैचे कभी भी मांग लेते हैं अब हमारे पास हमने जो टैंगी बनाना है बूग है सबसे पहले हम कौन को करेंगे स्प्रेड और यह अपने पनीर के पीसे अच्छे से जैसे डेकॉरेट कर सकते हैं वैसे कर लें नहीं तो ऐसे ही डाल दें तो यू ट्रिप्ट प्रेम को सब्सक्राइब करना लाइक करना और देखते रहना और बनाते रहना हमारी डिशेस जैसे हम बना रहे हैं वैसे जरूर बनाते रहें और बना होता है वो भी मैं एक दिन खेलाओंगी वह भी अच्छा होता है बट मैंदा से ज्यादा अच्छा यह डालेंगे अब यह जो लाइज आते हैं यह यह भी मैं थोड़े से डालूंगी इससे थोड़ा और अच्छा हो जाता है कि टेस्ट और अच्छा आता है तो इस लाइसे साप जगा जगा डाल दीजिए अगर आपको नहीं है इसा कुछ नहीं है अब दूसरा भी चीज डाल सकते हो मेरे को इसका टेस्ट अच्छा लगता है तो डालेगा अब हम इसमें जालेंगे सबसे पहले और यह नहीं डालेंगे थोड़ा सा डालिए अब उसके बाद हम फिर से टीज डालेंगे अब इसमें देखिए पिपर है इपर डालिए तोड़ा सा अब पसंद है आपके आपको डालना है तो डालिए कई लोग नहीं पसंद करते नहीं डालिए यह पैपरी का है लाल मिर्ची कहते हैं वह ड़ड़ा डाल दीजिए क्योंकि हम टैंगी बना रहे हैं तो उसमें अच्छा लगेगा अब इसके बाद हम इसको ढखके रखतेंगे और बिल्कु अब बना तो पर्वाइब का और उसका बेश है तो प्रॉपर पकना जाहिए जैसी थोड़ी देर और पास मिनेट और थोड़ा सा मतेज करेंगे क्योंकि हमारा अल्मोस्ट हो गया है थोड़ी देर और राकेंगे यम्यम्य पीज़ा भी तयार है और इसके नीचे भी हमारा पीज़ा इस रेड़ी फो यू प्लीज बनाइए बच्चों को खिलाइए और कोई भी आया है यह जल्दी से तुरंता बन जाता है और स्पेशली जो बच्चे अकेले लॉगडाउन में फस गए है बेचलर्स वो लोग तो फटा-फट बना के खा सकते हैं अपना और घर का पीज़ा भी रहेगा और साथ में आपका मैदा ने गया और साथ में सूजी का है तो आप बना सकते हैं तो इंजोई इस पीज़ा और मैं आपको करके बताते हूं सब्सक्राइब करेंगे और साथ में जोई करते करते बनाते बनाते हम सब्सक्राइब करेंगे और अपने फ् कर दिए ग्रीप रिप्रेश्पी